स्वागत है आप सभी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सरकारी अध्यापक के इस YouTube channel पर। मैंने आपको कल एक वीडियो दी थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि DSSSB यानी कि दिल्ली में शिक्षक की जॉब्स आ रही हैं और उनके जो ऑफिशियल NOTIFICATION है वो भी जारी कर दिया गया है। ये DSSSB का ऑफिशियल NOTIFICATION है। इसमें कितनी टीचर्स की जॉब है, क्या एलिजिबिलिटी है, कौन-कौन भर सकता है, इसकी क्वालिफिकेशन क्या है, इसकी लास्ट डेट क्या है, आरक्षण कैसे मिलेगा, दिल्ली के बाहर के लोग इसमें भर सकते हैं या फिर कैसे भरेंगे, उन सारी चीजों पर आज हम डिस्कस करने वाले हैं। पूरे NOTIFICATION का सार मैं आपको बता देता हूं। देखिए, ये वैकेंसी का NOTIFICATION है DSSSB में, ठीक है। इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो भरना स्टार्ट होंगे 15 मार्च से और इसकी जो लास्ट डेट है वो 14 अप्रैल है। तो 15 मार्च से 14 अप्रैल के बीच आप इसमें DSSSB में भर सकते हैं। इसके अलावा जिसको इसका ऑफिशियल फुल ये जो पीडीएफ है NOTIFICATION की वो चाहिए तो Telegram को ज्वाइन कर लो। Telegram का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है या फिर कमेंट सेक्शन में भी मैं दे दूंगा, या फिर आप सरकारी अध्यापक लिखोगे Telegram पर आपको आ जाएगा, वहां पर मेरा फोटो लगा होगा, उसको ज्वाइन कर लेना, ठीक है। चलिए अब यहां पर वैकेंसीज की बात कर लेता हूं मैं कि किस किस तरह की कहां कहां पर वैकेंसीज आई हैं। इसमें देखिए ऐसा नहीं है कि टीचर्स की वैकेंसी है, इसमें बहुत सारी वैकेंसीज हैं। टेक्निकल असिस्टेंट की हैं, टीचिंग असिस्टेंट, टेक्निकल असिस्टेंट है ना, सिविल, प्रिंटिंग, ये सारी वैकेंसीज हैं। इसके अलावा बहुत सारी हैं, लेबोरेटरी है ना, और असिस्टेंट केमिस्ट, बहुत सारी वैकेंसीज हैं। पर्सनल असिस्टेंट की दिल्ली जल बोर्ड में वैकेंसी है। लेकिन हम यहाँ पर टीचिंग वैकेंसी की ओर चलते हैं। मैं देख के बता देता हूं आपको कि टीचिंग वैकेंसी कहां पर है। ये देखिए, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स, ये जो टीजीटी की और पीआरटी स्पेशल एजुकेटर की वैकेंसीज आई हैं। पीजीटी टीचर्स की वैकेंसीज नहीं आई हैं। टीजीटी टीचर्स की वैकेंसी है लेकिन हर किसी के लिए नहीं है, जो स्पेशल चाइल्ड होते हैं उनके लिए है, जो स्पेशल बच्चे हैं उनके लिए है। केवल डीफ और डम्ब जो बोल नहीं सकते, जो सुन नहीं सकते, केवल उनके लिए है टीजीटी की वैकेंसीज। अब यहां पर पीआरटी यानी कि प्राइमरी टीचर की वैकेंसीज हैं, ये सबके लिए हैं और इनकी संख्या भी काफी है। मैं आपको बता देता हूं, देखिए 1126 वैकेंसीज हैं प्राइमरी टीचर के लिए, 1126 वैकेंसीज हैं और ये स्पेशल एजुकेटर के नाम से इन वैकेंसीज को भरा जाता है। दिल्ली में क्या हो रहा है, केंद्रीय विद्यालयों में क्या हो रहा है कि पहले वो कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर पहले जॉब दे रहे हैं, स्पेशल एजुकेटर बोल के जॉब दे रहे हैं, बाद में इनको परमानेंट भी किया जाता है। सैलरी बहुत ज़्यादा अच्छी मिलती है, लगभग आपको 45,000 के आसपास सैलरी मिलेगी स्टार्टिंग में ही, है ना। ग्रेड बी की जॉब है ये। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ स्पेशल एजुकेटर यानी कि प्राइमरी टीचर्स की जो वैकेंसीज हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। चलिए अब मैं आपको लेकर चलता हूं सीधा इसकी क्वालिफिकेशन की ओर, है ना। तो इसका आप पेज नंबर 12 या फिर 13 देखोगे तो यहां पर आपको दिख जाएगा, है ना। अब देखिए अब इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए टीजीटी की जो वैकेंसीज हैं, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स की जो वैकेंसीज हैं वो केवल डीफ एंड डम्ब के लिए हैं, तो इस पर हम ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे। ये इसकी क्वालिफिकेशन दी गई है, आप इसको ज़रूर पढ़िएगा, है ना। हम सीधा चलते हैं पीआरटी यानी कि प्राइमरी टीचर्स की वैकेंसीज पर। हम आ चुके हैं स्पेशल एजुकेटर यानी कि प्राइमरी टीचर्स की वैकेंसी पर। टोटल 1126 पोस्ट हैं, जिसमें जनरल कैटेगरी के लिए 487 है, ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए 382 है, एससी एसटी के लिए भी है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं कि कौन इसमें भर सकता है, कौन नहीं भर सकता। तो सबसे पहले सीनियर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट यानी ट्वेल्थ पास आप लोग होने चाहिए। उसके अलावा दो साल का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए स्पेशल एजुकेशन में, जैसे बीएड बीटीसी जो भी आपने कर रखा है, है ना। इसके अलावा pass in central teachers eligibility test conducted by CBSE यानी कि CTET की बात कर रहा है। इसमें आप CTET का जो एग्जाम है वो भी आपका पास होना चाहिए, है ना। अब इसमें ये बात आती है कि बीटीसी वाले भरेंगे, डीएलएड वाले भरेंगे या फिर बीएड वाले भी भर सकते हैं, तो दोनों इसमें भर सकते हैं। यहां पर इन्होंने ये नहीं बोला है कि पीआरटी टीचर की वैकेंसी के लिए केवल डीएलएड वाले भरेंगे, है ना, दोनों भर सकते हैं। तीन चीजें होनी चाहिए, ट्वेल्थ प्लस डीएलएड या फिर बीएड, इसके अलावा CTET आपका पास होना चाहिए। और जब तक आपकी CTET की मार्कशीट सर्टिफिकेट भी आ जाएगा, जब तक इसके फॉर्म निकलेंगे। अब यहाँ पर सैलरी वगैरह की थोड़ा सा बात की गई है, इसकी सैलरी कितनी दी जाएगी। जो प्राइमरी टीचर्स के जो टीचर्स हैं उनको सैलरी दी जाएगी नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड से लेकर thirty four thousand eight hundred के बीच में, तो लगभग अनुमान है फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास आपकी सैलरी जाएगी। एज लिमिट यहाँ पर दी गई है कि थर्टी ईयर्स यानी कि तीस साल से ऊपर के आप नहीं होने चाहिए। इसमें एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है, वो मैं अभी आपको पढ़ के बताऊंगा कि एज रिलैक्सेशन किस कैटेगरी के बच्चों के लिए कितना एज रिलैक्सेशन है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो मैक्सिमम आपकी थर्टी ईयर्स आपकी एज होनी चाहिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर पीआरटी टीचर्स की क्वालिफिकेशन हमने बात कर ली, पे स्केल बात कर लिया, एज लिमिट बात कर ली। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि इसका सिलेबस यानी कि पूछा क्या जाएगा एग्जाम में, है ना। तो यहाँ पर एक चीज मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए बत्तीस बारह इसका कोड है, बत्तीस बाई इक्कीस, बत्तीस बाई इक्कीस। तो चलिए इस पर चलते हैं, मैं आपको लेकर चलता हूं सीधा। और इसमें बहुत सारी चीजें दी गई हैं, मैं आपको बता देता हूं। देखिए इसमें कुछ चीज़ें दी गई हैं कि केवल आप ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं, ये इनकी वेबसाइट है, इसी पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं, है ना। और रिजर्वेशन का भी बेनिफिट यहाँ पर दिया जाएगा। इसके अलावा जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे, अच्छा एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, इसका जो एग्ज़ाम है वो केवल दिल्ली में होगा, दिल्ली और एनसीआर के क्षेत्र में ही होगा। जितने भी अदर स्टेट के स्टूडेंट होंगे वो दिल्ली में जाकर ही पेपर देंगे। और जब आप इसमें पेपर देने जाएंगे तो अपने ओरिजिनल आईडी प्रूफ जरूर लेकर जाएगा, कोई भी गवर्नमेंट इश्यूड का आईडी प्रूफ लेकर जाएगा या फिर ओरिजिनल आधार कार्ड आप जरूर लेकर जाइएगा, ठीक है, क्योंकि दिल्ली में ही आपका एग्जाम पेपर होगा। और इसकी वो मैं आपको बता देता हूँ, एग्जामिनेशन की फीस मैं आपको बता देता हूँ, केवल हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है, केवल आपसे सौ रुपये लिए जाएंगे और आप इसका फॉर्म भर सकते हैं, है ना। इसके अलावा इसमें मोड ऑफ सिलेक्शन दिया गया है कि इसमें जो सिलेक्शन है वो वन टायर या फिर टू टायर एग्जामिनेशन में होगा, यानी कि दो एग्जाम होंगे, एक टायर भी हो सकता है और दो टायर भी एग्जाम के हो सकते हैं। इसके अलावा आपका इसमें स्किल टेस्ट भी लिया जा सकता है वेयर एबल एप्लीकेबल, यानी कि जहां पर इसकी जरूरत होगी स्किल टेस्ट की वो लिया जा सकता है। तो कुछ टेक्निकल पोस्ट हैं, ये केवल उनकी बात हो रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें देख लेते हैं और क्या हमारे काम की चीज़ है। और इसमें बोला गया है कि जो क्वेश्चन पेपर होगा आपका वो बाइलिंगुअल होगा, हिंदी में भी होगा और इंग्लिश में भी होगा। ठीक है, जैसा आपका CTET वगैरह में आता है वैसा ही आपका क्वेश्चन पेपर होगा। और इसमें यह भी दिया रहता है कि आप कोई भी गलती करते हैं फॉर्म वगैरह में तो सीधा रिजेक्ट कर दिया जाता है, इसमें आपको कोई भी दूसरा तीसरा मौका नहीं दिया जाएगा। और इसमें देख लेते हैं और भी सारी कुछ चीज़ें हैं, जैसे टेक्निकल पोस्ट के लिए कुछ चीज़ें दी गई हैं और जनरल और टेक्निकल एग्जामिनेशन की के लिए कुछ चीज़ें दी गई हैं कि किस तरह का आपका एग्जाम वो आएगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में केवल इतना दिया गया है कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एज, एक्सपीरियंस सारी चीज़ें हैं। चलिए हमारे काम की बातें नहीं है, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, रिलैक्सेशन की बात कर लेता हूं मैं। जैसे एज रिलैक्सेशन जैसे थर्टी से ऊपर का है कोई, है ना, थर्टी टू का है और वो ओबीसी कैटेगरी में तो भर सकता है। ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट्स को तीन साल का रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया गया है। एससी एसटी कैटेगरी के पाँच साल का दिया गया है और पीडब्ल्यूडी और ये सारे छात्र हैं इनको दस दस साल का दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं कैंडिडेट्स के लिए, तो इनको भी आप ज़रूर पढ़िएगा। इसमें देख लेता हूँ मैं कुछ काम की चीज़ें हैं आपके लिए कि नहीं, है ना, इनको भी आप पढ़ लीजिएगा। मैं पूरा NOTIFICATION Telegram पर डाल दूंगा और इसमें मैं आपको वो दिखा देता हूँ कि किस तरह का भी एग्जाम होगा। देखिए यहाँ पर दिया है वन टीयर, यानी कि एक टीयर यानी कि एक पेपर होगा केवल टीचिंग पोस्ट के लिए। टीचिंग पोस्ट के लिए केवल एक पेपर होगा और जो आपका दो घंटे का होगा, दो सौ क्वेश्चन होंगे शायद दो सौ नंबर के, है ना, यही बोलना चाह रहा है। टोटल मार्क्स, टोटल एमसीक्यू, जी बिल्कुल सही है, दो सौ क्वेश्चन होंगे दो सौ नंबर के। इसमें एमसीक्यू टाइप में क्वेश्चन होंगे, जिसमें पहला सेक्शन होगा जनरल अवेयरनेस यानी कि करंट अफेयर, रीजनिंग, है ना, और मैथ्स, हिंदी और इंग्लिश। तो ये पांच सेक्शन होंगे, बीस बीस नंबर का हर एक सेक्शन होगा। तो इस तरह से आपके सौ क्वेश्चन हो गए सौ नंबर के, ठीक है। फिर सेक्शन बी भी इसी में होगा, जिसमें आप एमसीक्यू भरेंगे जो आपका सब्जेक्ट कंसर्न होगा, जिस सब्जेक्ट से आप भरना चाहते हैं उसके लिए आप भर सकते हैं। और इसमें टीचिंग मेथोडोलॉजी जो मनोविज्ञान है उससे संबंधित भी प्रश्न पूछे जाएंगे।
B Ed as per the qualification prescribed for the post, जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसके रिगार्डिंग आपसे मेथडोलॉजी यानी कि मनोविज्ञान से संबंधित भी प्रश्न पूछे जाएंगे। Final merit will be prepared on the basis of aggregate, फिर इसके बाद इसकी फाइनल मेरिट बनाई जाएगी। तो दो सेक्शन आपके आने वाले हैं एग्जाम में, आप देख लीजिए सौ सौ नंबर के। सौ नंबर में आपके ये पांच सब्जेक्ट होंगे, सौ नंबर में आपकी टीचिंग मेथडोलॉजी होगी और बीटी से संबंधित क्वेश्चंस हो सकते हैं। इसके अलावा जो आप सब्जेक्ट चूज करोगे उससे संबंधित प्रश्न भी इसमें हो सकते हैं, होंगे इसमें, ठीक है। तो इस तरह का आपका क्वेश्चन पेपर आएगा और इससे रिलेटेड जो भी डाउट वगैरह है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, है ना। और इसमें जो भी देखिए यहाँ पर दिया गया है negative marking will be applicable and deduction of 0.25 marks, यानी कि वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग होगी। अगर आपका चार क्वेश्चन गलत हो गए तो आपका एक सही क्वेश्चन भी इसमें कट जाएगा। तो ये सारी चीजें हैं, है ना। चलिए, ये कुछ इंपॉर्टेंट नोटिस था। DSSSB में टीचर्स की वैकेंसीज आई हैं, 1126 वैकेंसीज हैं, है ना, स्पेशल एजुकेटर के लिए। तो आप इसमें ज़रूर अप्लाई करिएगा। इससे, इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लीजिएगा, ठीक है। इसका नोटिफिकेशन, इसकी पीडीएफ मैं Telegram पर डलवा देता हूं, आप वहां पर जाकर भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।